डिजिटल दुनिया Maithili जैसी भाषाओं के लिए एक अनोखी चुनौती पेश करती है। भारत में कई सुस्थापित एवं मान्यता प्राप्त आधुनिक भारतीय भाषाओं की डिजिटल उपस्थिति न्यूनतम रही है। उन्हें वैश्विक अंग्रेजी से कड़ी चुनौती का सामना करना पड़ता है। भारत में ICT, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, क्रांति के बाद से मूल और मातृभाषाओं से थोड़ी मानक, इसलिए प्रतिष्ठित, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय या वैश्विक भाषा में बड़े पैमाने पर बदलाव आया है। यह भारत की भाषाई विविधता के लिए गंभीर खतरा है। व्यापक रूप से प्रचलित मान्यताओं के विपरीत डिजिटल स्पेस वर्चस्व और अधीनता की प्रथाओं को पुष्ट करता है जो भाषाओं की वास्तविक दुनिया में मौजूद है। कोई यह भी तर्क दे सकता है कि डिजिटल दुनिया वर्चस्व और समरूपीकरण की प्रक्रियाओं को तेज करती है। यदि इसे अनियंत्रित किया गया तो यह छोटी भाषाओं के अस्तित्व के लिए गंभीर खतरा पैदा कर सकता है। Maithili की समृद्ध साहित्यिक परंपरा रही है। हालांकि इसके आधुनिक प्रक्षेप पथ उतार चढ़ाव वाले रहे हैं। पिछली डेढ़ शताब्दी में Maithili को एक स्वतंत्र आधुनिक भारतीय भाषा के रूप में मान्यता के लिए संघर्ष करते देखा गया है। एक इस प्रकार आधुनिक Maithili का प्रश्न पहचान के प्रश्न और इसकी मान्यता के लिए संघर्ष के साथ जुड़ा हुआ है। इसलिए Maithili में साहित्यिक गतिविधियां एक ही समय में एक सचेत राजनीतिक कार्य बन जाती है। उपन्यासों, पत्रिकाओं, समाचार पत्रों और साहित्यिक गतिविधियों के अन्य रूपों का प्रकाशन हिंदी की बोली के रूप में Maithili के वर्गीकरण के खिलाफ अवज्ञा का प्रतीक बन गया है। यद्यपि Maithili ने एक स्वतंत्र भाषा के रूप में आधिकारिक दर्जा और मान्यता प्राप्त कर ली है, फिर भी लोकप्रिय चर्चा में इसे अभी भी हिंदी की बोली या विविधता माना जाता है। वक्ताओं की बार बार मांग के बावजूद प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षा के माध्यम के रूप में इसका उपयोग नहीं किया जाता है। जाति, वर्ग और अंतरक्षेत्रीय पूर्वाग्रह इसके विकास में और बाधा डालते हैं। इस बात की थोड़ी गुंजाइश है कि डिजिटल स्पेस Maithili को इन विकट चुनौतियों से पार पाने के लिए पर्याप्त रूप से सशक्त बनाएगा। हालांकि Maithili जैसी भाषाओं के लिए आगे बढ़ने का रास्ता डिजिटल दुनिया को छोड़ना नहीं है, बल्कि रचनात्मक और सक्रिय रूप से इसके साथ जुड़ना है।
वास्तविक दुनिया की तरह डिजिटल दुनिया में भी सफलता इसके वक्ताओं के प्रयासों पर निर्भर करेगी। Maithili एक इंडो आर्यन भाषा है, इसकी लिपि है Mithilakshar या Tirhutta. तीन यह कैथी, नेवारी और देवनागरी में भी लिखी जाती है। हालांकि बीसवीं सदी के शुरुआती दशकों से देवनागरी का उपयोग मुख्य रूप से किया जाता रहा है, भले ही Mithilakshar के पुनरुद्धार की निरंतर मांग रही हो। Maithili भारतीय संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त 22 अनुसूचित भाषाओं में से एक है। यह उत्तर बिहार, भारत में और नेपाल के तराई क्षेत्र में बोली जाती है। नेपाल में यह नेपाली के बाद दूसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है और इसे दूसरी आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता प्राप्त है। हालांकि भारत में Maithili को एक स्वतंत्र भाषा के रूप में मान्यता देने के लिए एक लंबी और कठिन लड़ाई चली है। भारत सरकार की जनगणना रिपोर्ट 2011 के अनुसार इसके 13.58 मिलियन से अधिक वक्ता है। चार PEN 1948, SahityaAkademy 1965 और भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में मान्यता प्राप्त होने के बावजूद Maithili को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। 2004 इसे अभी तक बिहार में आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता नहीं मिली है, हालांकि पड़ोसी राज्य झारखंड ने इसे 2017 में मान्यता दी थी। अन्य उत्तर भारतीय भाषाओं की तुलना में Maithili अलग है। इसका प्रथम गद्य Varnaratnakar पाँच चौदहवीं शताब्दी में yotirishwarThakur बारह सौ चौरानवे से तेरह सौ अड़तालीस द्वारा लिखा गया था। यह पाठ मिथिला के समाज, संस्कृति, राजनीति, वनस्पति और जीव जंतुओं का वर्णन करता है। Vidaypati 1350 से 1448 Maithili के सबसे प्रसिद्ध कवि है। उनका प्रभाव आधुनिक बंगाल, उड़ीसा और असम तक भी देखा जा सकता है। rabindranathtagore ने अपनी साहित्यिक गतिविधियों की शुरुआत Vidaypati की शैली की नकल करके की। छह Vidaypati के गीत मैथिलों के जीवन में इतनी गहराई से रचे बसे है कि वे 19वीं और 20वीं सदी की शुरुआत में इसके संकलन से पहले पांच शताब्दियों से अधिक समय तक मौखिक रूप से जीवित रहे। Vidaypati के बाद से Maithili में अनवरत साहित्यिक रचनाएं होती रही है। आधुनिक समय में G.A. Grierson अठारह सौ इक्यावन से 1941, Maithili चेस्टोमैथी और व्याकरण, ChandaJha 1831 से 1907, विशेषकर उनकी नचारी और महेशवानी, BabuBholalalDas अठारह सौ सत्तानवे से 1977, BhuvaneshwarSinghBhuvan 1907 से 1944, HarimohanJha 1908 माइनस एक हजार नौ सौ चौरासी, BaidyanathMishraYatri उर्फ नागार्जुन 1911 से 1998, kashikantMishraMadhup 1906 से 1987, Surendra Jha Suman 1910 से 2002, RamanathJha 1906 से 1971, MayanandMishra 1934 से 2013, KanchinathJhaKiran 1906 से 1988, LilyRay जन्म 1933 के अलावा कई अन्य लोगों ने Maithili भाषा और साहित्य के विकास में बहुत बड़ा योगदान दिया है। Maithili और हिंदी के बीच प्यार और नफरत का रिश्ता है। Maithili Hit Sadhan 1905, MithilaModa 1906 और MithilaMihir 1908 ने भी हिंदी में लेख और स्तंभ प्रकाशित किए। SurendranathJhaSuman द्वारा संपादित MithilaMihir के मिथिलांक 1936 के एक विशेष अंक में इस अंतर संबंध पर विस्तृत चर्चा की गई है। 1950 के दशक में प्रकाशित पुस्तक विद्यापति के देश में इन विरोधाभासों का पुनर्मूल्यांकन करती है। जब Maithili को हिंदी की विविधता या बोली के रूप में वर्गीकृत किया गया तो Maithili भाषियों ने इसका जमकर विरोध किया। हालांकि हिंदी को अवसर और स्थिति की भाषा माना जाता है। Maithili की तुलना में हिंदी पत्र पत्रिकाओं का प्रचलन अधिक है। फिर भी क्षेत्र के लोग Maithili की विशिष्ट स्थिति के प्रति जागरूक और मुखर है। वे Maithili साहित्यकारों या उनके कार्यों को हथियाने के प्रयासों का जमकर विरोध करते हैं। जैसा कि ऊपर उल्लेख किया गया है, Maithili की अपनी लिपि है, Mithilakshar या Tirhuta. यह बंगाली और असमिया के समान है। इन भाषाओं को समान उत्पत्ति वाली बहन भाषाएं माना जाता है। हालांकि Maithili में प्रिंट तकनीक की अनुपलब्धता के कारण 20वीं सदी के शुरुआती दशकों में मैथिलों ने देवनागरी लिपि को अपनाया। बाद में बांग्ला के फॉन्ट का उपयोग कर Maithili font बनाया गया। हालांकि Mithilakshar या Tirhuta को पुनर्जीवित करने के ये और कई अन्य प्रयास काफी हद तक विफल रहे हैं। मिथिला संस्कृत शोध संस्थान दरभंगा के पूर्व निदेशक देवनारायण यादव के अनुसार मिथिला क्षेत्र में बारह हजार से अधिक संस्कृत पांडुलिपियां Mithilakshar में उपलब्ध है। साथ इससे पता चलता है कि Mithilakshar पहले व्यापक रूप से उपयोग और लोकप्रिय था। Mithilakshar का प्रयोग अभी भी मिथिला में औपचारिक अवसरों और रेलवे स्टेशनों और अन्य सार्वजनिक संस्थानों जैसे सार्वजनिक प्लेटफार्मों पर प्रतीकात्मक रूप से किया जाता है। हालांकि प्रिंट में इसकी संभावना बहुत कम है कि यह देवनागरी का स्थान ले लेगी। डिजिटलीकरण Mithilakshar को पुनर्जीवित करने और बढ़ावा देने का एक बड़ा वादा रखता है। माइक्रोसॉफ्ट और अन्य तकनीकी एजेंसियां दुनिया की भाषाओं और उनकी लिपियों के संरक्षण और प्रचार प्रसार में शामिल है।
इस दिशा में Maithili फॉन्ट के लिए एक यूनिकोड बनाया और अनुमोदित किया गया है। आठ इसने विभिन्न उपलब्ध Maithili फॉन्ट से जुड़ी विसंगतियों को हल किया है। किसी को उस दस्तावेज का विशिष्ट फॉन्ट इंस्टॉल करना पड़ता था जिसे वह पढ़ना प्रिंट करना चाहता था। यूनिकोड ने वह समस्या हल कर दी है। भारत सरकार के Centre for Development of Advanced Computing CDAC Pune ने 2014 में Maithili फॉन्ट के लिए सॉफ्टवेयर भी विकसित किया। यह यूनिकोड पर आधारित है। केंद्र नियमित रूप से इस फॉन्ट को अद्यतन करता है। Maithili फॉन्ट को विकसित करने और लोकप्रिय बनाने के लिए नेपाल और भारत में भी इसी तरह के प्रयास किए गए हैं। उनमें से कई ने 2003 और 2004 में Maithili फॉन्ट विकसित करने का दावा किया है। Mithilakshar के संरक्षण और प्रचार के लिए हाल ही में भारत सरकार द्वारा एक समिति का गठन किया गया था। कई ऑनलाइन समूह, विशेष रूप से social media जैसे फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर और अन्य वेब पोर्टल पर Mithilakshar को बढ़ावा दे रहे हैं। 2015 के बाद से उनकी गतिविधियां कई गुना बढ़ गई है। ऑनलाइन कक्षाएं और कार्यशालाएं नियमित रूप से आयोजित की जाती है। हाल के दशकों में Mithilakshar को बढ़ावा देने वाले भाषा प्रेमियों में वास्तव में अभूतपूर्व वृद्धि हुई है। फिर भी Maithili प्रकाशनों में देवनागरी का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। Maithili की डिजिटल उपस्थिति 2000 के दशक की शुरुआत में शुरू हुई और 2010 के बाद से बढ़ी है। बोलने वालों की संख्या के अनुपात में अब सभी प्रारूपों और सभी प्लेटफार्मों पर ऑडियो वीडियो, पत्रिकाओं पत्रिकाओं, समाचार पत्रों, चर्चा मंचों पर एक बड़ी डिजिटल उपस्थिति है। ऐप्स, फॉन्ट और सॉफ्टवेयर। डिजिटल स्पेस Maithili लेखकों, बुद्धिजीवियों, वक्ताओं और भाषा प्रेमियों के लिए एक व्यापक ऑनलाइन आधार प्रदान करता है। Maithili की पहली डिजिटल उपस्थिति 2000 में गजेंद्र ठाकुर द्वारा याहू जियोसिटीज पर ब्लॉग भलसरिक गच्छ थी। बारह अब असंख्य ब्लॉग, समूह और ऑनलाइन समाचार पत्रिका पोर्टल है। उनमें से कुछ प्रमुख और सक्रिय है Videha, KatekRasBaat, Mithimedia, E-Mithila, MaithiliJindabad, MithilaMihir, HelloMithila, Esamad, MithilaSamad, MaithiliTimes, Anchinharakhar samacharMithila, Mailorang, MithilaMirror, MithilaLive, MithilaDarshan samachar. उन्होंने Maithili प्रवासी और Maithili भाषी क्षेत्र में रहने वाले मैथिलों के बीच विभाजन को भी पाट दिया है। दूसरे शब्दों में, डिजिटल स्पेस ने Maithili भाषियों, लेखकों, बुद्धिजीवियों, कलाकारों को एक साथ ला दिया है। मोबाइल इंटरनेट ने वास्तव में डिजिटल क्षेत्र को लोकतांत्रिक बना दिया है। Maithili में भी कई वक्ता मोबाइल फोन के जरिए डिजिटल दुनिया से जुड़े हुए हैं।
व्हाट्सएप Maithili में सामग्री निर्माण का एक प्रमुख स्रोत बन गया है। विनय झा को 2019 में मोबाइल फोन पर मिथिलाक्षर टाइपिंग के लिए एक फॉन्ट बनाने का श्रेय दिया जाता है। व्हाट्सएप और Maithili से संबंधित अन्य ऐप्स ने वास्तव में संचार के तरीकों में क्रांति ला दी है। Maithili से संबंधित पहला ऐप 2013 में बनाया गया था। अब सौ से अधिक ऐप है, जिनमें से कुछ के पचास हजार से अधिक डाउनलोड है। सविता झा खान द्वारा शुरू किए गए Maithili मचान और मधुबनी साहित्य महोत्सव पंद्रह ने Maithili भाषा, संस्कृति और परंपरा के विभिन्न पहलुओं को एक मंच पर लाने के लिए डिजिटल स्पेस का रचनात्मक उपयोग किया है। पिछले कुछ वर्षों में इसने मिथिला की सीमा के अंदर और बाहर Maithili साहित्य को बढ़ावा देने में सराहनीय काम किया है। Maithili मचान वार्षिक दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले में एक पुस्तक प्रदर्शनी भी आयोजित करता है और Maithili लेखकों और लेखकों, विशेषज्ञों और बुद्धिजीवियों को भाषा के सामने आने वाली चुनौतियों पर चर्चा करने के लिए एक मंच प्रदान करता है। वे नियमित रूप से ऑनलाइन वार्ता और पैनल चर्चा की मेजबानी करते हैं। अब उनके पास अपनी घटनाओं और उपलब्धियों को प्रदर्शित करने के लिए समर्पित YouTube channel, website और social media page है। बहुत ही कम समय में कार्यक्रमों के आयोजन के ऑनलाइन और ऑफलाइन तरीकों के कुशल संयोजन से मिथिला मचान और मधुबनी साहित्य महोत्सव ने Maithili भाषा और साहित्य को बढ़ावा देने में सराहनीय काम किया है। Maithili पत्रकार समूह बिहार, झारखंड और नेपाल में Maithili भाषी क्षेत्रों के पत्रकारों का एक शीर्ष संगठन है। सोलह वे सरकारों और मुख्यधारा मीडिया द्वारा नजरअंदाज किए गए या दरकिनार किए गए मुद्दों को उजागर करके क्षेत्र की बेहतरी के लिए प्रतिबद्ध है। मिथिला की समृद्ध परंपरा और संस्कृति को उजागर करने के लिए वे दिल्ली के प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में मिथिला महोत्सव का आयोजन करते हैं। हालांकि वे शायद ही सक्रिय है और उनकी वेबसाइट मिथिला महोत्सव को छोड़कर कुछ ही विवरण प्रदान करती है। विदेह गजेंद्र ठाकुर के कुशल संपादन में प्रकाशित होने वाली पहली Maithili पाक्षिक ई-जर्नल है। कई अन्य Maithili वेब पोर्टलों और ई-पत्रिकाओं के विपरीत विदेह ने जनवरी 2008 में अपनी स्थापना के बाद से लगातार अपने मुद्दों को प्रकाशित करके एक मील का पत्थर हासिल किया है। विदेह का 318वां अंक 15 मार्च 2021 को प्रकाशित हुआ था। गजेंद्र ठाकुर ने पहले प्रशंसित Maithili में से एक की शुरुआत की थी ब्लॉग भलसारिक गच डॉट अठारह। उन्होंने 2014 में Maithili विकिपीडिया के उद्घाटन के लिए डिजिटल सामग्री प्रदान करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। डॉट उन्नीस इस प्रयास में नेपाल के कई समूहों और व्यक्तियों ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। डॉट बीस Maithili विकिपीडिया के करीब दस हजार उपयोगकर्ता है। मार्च 2021 तक खाते और तेरह हजार से अधिक लेख। विदेह नए और उभरते Maithili लेखकों को एक उत्कृष्ट मंच प्रदान करता है। उनमें से सबसे उल्लेखनीय है जगदीश प्रसाद मंडल, राजदेव मंडल, उमेश पासवान, मुन्नाजी, आशीष अंचिन्हार, चंदन कुमार झा आदि।
इसने Maithili में अतीत और समकालीन महत्वपूर्ण कार्यों का एक विशाल संग्रह बनाया है। वे पीडीएफ प्रारूप में डाउनलोड के लिए निःशुल्क उपलब्ध है। विदेह मिथिला और Maithili से जुड़े विभिन्न महत्वपूर्ण पोर्टलों के लिंक भी प्रदान करता है। विदेह का एक और महत्वपूर्ण योगदान प्रत्येक समुदाय के गीतों, संस्कृति और साहित्यिक परंपराओं को संग्रहित करना है। उसमें इसने मिथिला में कुछ प्रमुख जातियों द्वारा Maithili के हड़पने और उसके वैध प्रतिनिधित्व का व्यवस्थित रूप से प्रतिकार किया है। विदेह ने Mithilakshar के संरक्षण एवं संवर्धन में महती सेवा की है। इसकी सभी पाक्षिक पत्रिकाएं देवनागरी और ब्रेल के अलावा Mithilakshar में भी उपलब्ध है। Mithilakshar में भी कई पुस्तकें उपलब्ध है। मिथिला दर्शन, मिथिला दर्पण, घर बाहर और कई अन्य प्रिंट पत्रिकाएं और पत्रिकाएं भी व्यापक दर्शकों तक पहुंचने के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, विशेष रूप से social media का उपयोग कर रही है। 2013 से मिथिला मिरर ने Maithili की व्यावसायिक पत्रकारिता में बहुत बड़ा योगदान दिया है। इसके संस्थापक ललित नारायण झा ने Maithili भाषा, साहित्य और संस्कृति को प्रदर्शित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अब उनका एक यूट्यूब चैनल है, मिथिला मिरर। पिछली बार और मिथिला को प्रभावित करने वाले अन्य सामाजिक राजनीतिक मुद्दों पर इसकी कवरेज को व्यापक रूप से सराहा गया है। इस चैनल के 123,000 से अधिक सब्सक्राइबर है और इसके कई वीडियो को 10 लाख से अधिक बार देखा गया है। रजनी पल्लवी का यूट्यूब चैनल 2008 से Maithili गीतों की समृद्ध विरासत को प्रदर्शित करने में एक मील का पत्थर रहा है। इसी तरह GangaMaithili, NeelamMaithili, MithilaDarshan, MithilaMachan और PraveshMallick के यूट्यूब चैनलों ने लाखों Maithili बोलने वालों को आकर्षित किया है। यूट्यूब पर उपलब्ध हरिनाथ झा, कुंज बिहारी मिश्रा, रामबाबू झा, सुनील झा, पवन जैसे प्रसिद्ध गायकों के ऑडियो वीडियो गीतों ने सहस्राब्दी पीढ़ी के बीच उनकी छवि को फिर से स्थापित किया है। इसने भाषा और संस्कृति के प्रति उनके प्रेम को फिर से जागृत किया है। इसी तरह छठ, होली, दुर्गा पूजा पर लघु फिल्में, वीडियो और गाने विकास झा, माधव राय, कांति प्रकाश झा और अन्य सिने सितारों जैसे गायकों के लिए व्यापक प्रशंसा आकर्षित करते हैं। Maithili ठाकुर आज के Maithili भाषी क्षेत्र और उससे परे एक सनसनी है। श्लोका की बहुमुखी प्रतिभा खासकर युवाओं को एक अलग ही आकर्षण देती है। हाल के वर्षों में उनकी अभूतपूर्व सफलता उनकी डिजिटल उपस्थिति और लाखों दर्शकों तक त्वरित पहुंच के कारण भी है। Maithili ठाकुर ने Maithili गीतों की एक से अधिक शैलियों में योगदान दिया है। वह अन्य भारतीय भाषाओं में भी गाती है। श्लोका के रैप गाने दूर दूर तक दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर देते हैं।
उन्होंने Maithili गानों का नया दर्शक वर्ग तैयार किया है। मल्लिक ब्रदर्स, प्रशांत और निशांत मल्लिक का शास्त्रीय गायन भी ऐसा ही है। उन्होंने दरभंगा घराने के ध्रुपद को पुनर्जीवित किया है। इन सितारों के यूट्यूब वीडियो ने कई दर्शकों को आकर्षित किया है। वे डिजिटल स्पेस में Maithili भाषा और साहित्य के महान राजदूत बन गए हैं। Maithili सिनेमा का विकास काफी धीमा रहा है। Maithili में पहली फीचर फिल्म ममता गबे गीत एक हजार नौ सौ बासठ से तिरसठ में बनी, लेकिन 1981 में रिलीज हुई थी। एक और फिल्म कन्यादान 1965 में बनी और रिलीज हुई। हाल के वर्षों में गैर Maithili भाषियों के बीच भी Maithili फिल्मों में रुचि बढ़ रही है। कई फिल्में अब over the top, OTT platform पर रिलीज या स्ट्रीम की जाती है। चंद्रा भाई बहन, नितिन और नीतू चंद्रा और उनके W W W dot B J O D dot I N ने Maithili में कई फिल्मों का निर्माण किया है। उनकी सबसे उल्लेखनीय और समीक्षकों द्वारा प्रशंसित फीचर फिल्म मिथिला मखान 2020 ने भाषा में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार जीता। इसी तरह अचल मिश्रा की गामक घर 2019 ने Maithili सिनेमा में एक नए युग की शुरुआत की है। यह एक घर के आसपास केंद्रित है और एक बदलते मध्यम वर्गीय परिवार और रिश्तों, समाज और ग्रामीण जीवन के प्रति उनकी लालसा की कहानी बताता है। इसे Mumbai Academy of Moving Images Film Festival 2019 के दौरान आलोचकों की प्रशंसा मिली। इसे आम जनता के लिए 2020 में प्लेटफॉर्म पर स्ट्रीम किया गया और इसे काफी सराहना मिली। गामक घर ने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीते हैं। इसने Maithili सिनेमा को विश्व पटल पर पहुंचाया है। डिजिटल क्षेत्र, विशेष रूप से social media, जनता की राय जुटाने का एक प्रभावी माध्यम बन गया है। Maithili भाषियों ने अपनी मांगों को पूरा करने के लिए अधिकारियों पर दबाव बनाने के लिए इसका इस्तेमाल अपने फायदे के लिए किया है। हाल के दशकों में मिथिला स्टूडेंट यूनियन का उदय अभूतपूर्व रहा है। मिथिला और Maithili से संबंधित कई मुद्दों पर जनमत जुटाने में इसने प्रमुख भूमिका निभाई है। इसने गुणवत्तापूर्ण उच्च शिक्षा, बाढ़ को नियंत्रित करने, एक हवाई अड्डे की स्थापना और दरभंगा में एक एम्स के निर्माण के लिए कई सफल अभियानों का नेतृत्व और संचालन किया है। डिजिटल प्लेटफॉर्म ने निस्संदेह Maithili के लिए प्रिंट में उपलब्ध सीमित स्थान को व्यापक बना दिया है। इससे लेखकों और दर्शकों के एक नए समूह का उदय हुआ है। दोनों के बीच संवाद सीधा और त्वरित है। इसने कई मायनों में साहित्यिक क्षेत्र का लोकतंत्रीकरण किया है। हालांकि इसकी अपनी सीमाएं हैं। पहला, डिजिटल Maithili में उपलब्ध सामग्री पर संपादकीय नियंत्रण बहुत कम या बिल्कुल नहीं है।
दूसरा, संकरण का आसन्न खतरा है। अन्य भाषाओं के शब्दों और साहित्यिक शैलियों का अनियंत्रित उपयोग अक्सर Maithili में उपलब्ध शब्दों की कीमत पर भाषा के विकास के लिए एक गंभीर चुनौती पैदा कर सकता है। इसके अलावा डिजिटल Maithili के सामने कई चुनौतियां हैं जो प्रिंट Maithili के समान है। सबसे पहले, इनमें से कई वेब पोर्टल अनियमित या निष्क्रिय है। दूसरा, वे व्यक्ति केंद्रित है जो डिजिटल क्षेत्र में सामाजिक दुनिया के विभाजन और पदानुक्रम को मजबूत कर रहे हैं। यह अक्सर संस्थागत और समूह प्रतिद्वंद्विता को जन्म देता है। जाति, वर्ग, क्षेत्र और लिंग के मौजूदा अंतर को पाटना कठिन है। तीसरा, प्रिंट युग की तरह आम Maithili भाषी वेब पोर्टलों के प्रति उदासीन है। पिछले दो दशकों में भाषा प्रेमियों और साहित्यिक प्रस्तुतियों में कई गुना वृद्धि हुई है। हालांकि हिंदी के प्रभुत्व और वैश्विक अंग्रेजी की बढ़ती आकांक्षा का मुकाबला करने में Maithili की सफलता सीमित रही है। डिजिटल Maithili की सफलता यह है कि इसने Maithili प्रवासियों को भावनात्मक और मनोवैज्ञानिक रूप से एक साथ ला दिया है। इसने Maithili की डिजिटल उपस्थिति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। Maithili साहित्य के संरक्षण, संवर्धन और प्रसार के प्रति उनका यह रवैया 20वीं सदी के शुरुआती दशकों में Maithili पत्र पत्रिकाओं के प्रकाशन के प्रति उनके रवैये जैसा ही है। हालांकि प्रवासी भारतीयों को जोड़ने या उनकी Maithili जड़ों को फिर से देखने में डिजिटलीकरण कितना सफल होगा, यह बहस का विषय है। डिजिटल दुनिया में Maithili जैसी भाषाएं मौजूद है और वास्तविक दुनिया की तरह ही मौजूद रहेंगी। उन्होंने अपनी उपस्थिति दर्ज करा दी है। हालांकि वे केवल बड़ी दुनिया के हाशिए पर मौजूद रहने की संभावना रखते हैं और पहले की तरह अदृश्य बने रह सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें ये जगह छोड़ देनी चाहिए। उन्हें अपनी डिजिटल उपस्थिति को बढ़ाना और विस्तारित करना होगा। हालांकि उनकी सफलता काफी हद तक इस बात पर निर्भर करेगी कि उनके वक्ता कितने सक्रिय हैं। अकेले डिजिटल प्लेटफॉर्म और तकनीक न तो उनके संरक्षण और न ही विकास की गारंटी दे सकते हैं।